दोस्तों आज हम कुछ बहुत ही शानदार kitchen gadgets को देखने वाले हैं जो कि बहुत ही अनोखे तरीके से व सेटिस्फाइंग तरीके से काम करते हैं। ऐसे गैजेट्स को देखकर आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा क्योंकि ये हैं ही इतने सेटिस्फाइंग। तो फिर चलो करते हैं हमारी कमाल धमाल की वीडियो को स्टार्ट। सिंक में ऐसे कचरे और पानी को डालने से सारी सिंक में कचरा कचरा हो जाता है, तो इसे राहत पाने के लिए इस गैजेट को बनाया गया है, जिससे कि पानी तो नीचे बह जाता है और कचरा उस गैजेट के अंदर इकट्ठा हो जाता है। है ना बहुत ही कमाल का गैजेट। ये एक राउंड शेप स्लाइसर है जो कि फलों व सब्जियों को काटने के लिए काम आता है, जिसमें कि बहुत ही शार्प ब्लेड्स लगे हुए होते हैं। सबसे पहले फल के ऊपर वाले व नीचे वाले भाग को काट दिया जाता है, जिससे कि स्लाइसर फल पर आसानी से फिट हो जाए, और फिर इस स्लाइसर को फल पर रखकर जोर से दबा दिया जाता है, जिससे कि पूरा फल एक ही बारी में कट जाता है। ये स्लाइसर एक ही बारी में फल के बहुत सारे टुकड़े कर देता है, जिससे कि फल को बार बार चाकू से काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस टूल की मदद से वाटरमेलन को काटना व उसके पीसेस बनाना बहुत ही आसान हो गया है। बस वाटरमेलन को आधा काटकर इस टूल को इसमें चलाया जाता है और वाटरमेलन की स्लाइस कट जाती हैं, और फिर इसी टूल की मदद से वाटरमेलन की स्लाइसेस को बाहर भी निकाला जा सकता है। यह मशीन चेरी के अंदर से उसके बीज को निकालने के लिए बनाई गई है। एक एक चेरी को इस मशीन के अंदर डालते जाओ और इस मशीन के हैंडल को दबाते जाओ। यह हैंडल हर एक चेरी के बीज से निकलता है और उसके बीज को निकाल देता है, जिससे कि चेरी का फल तो अलग जगह पर इकट्ठा हो जाता है और उसके बीज अलग जगह पर इकट्ठे हो जाते हैं। यह गैजेट है पाइनएप्पल कटर, जिसको कि घुमाते हुए पाइनएप्पल के अंदर पूरा डाल दिया जाता है, और जब यह गैजेट पाइनएप्पल के अंदर पूरा चला जाता है तो उसको उल्टी दिशा में घुमाकर पाइनएप्पल के कोर को बाहर निकाल दिया जाता है, और फिर इस पार्ट को एक जगह पर रखकर इसको चाकू से छोटे छोटे भागों में किया जा सकता है। जैसे कि यह पार्ट सबसे पहले तो इस टूल से बाहर निकाला और फिर प्लेट में रखकर इसको काट दिया गया। यह गैजेट स्पेशली अनार से अनार के दानों को निकालने के लिए बनाया गया है। सबसे पहले तो इस पर अनार रखकर गोल गोल घुमा जाता है, जिससे कि उसको आधा कर दिया जाता है, और फिर उस आधे अनार को इस पर रख दिया जाता है और उसको अंदर की तरफ पुश करते हैं। जैसे कि इस अनार के आधे पीस को इसके ऊपर रख दिया गया और फिर इसको चम्मच के द्वारा नीचे धकेल दिया गया। ऐसा करने पर सारे के सारे अनार के दाने नीचे बाउल में कलेक्ट हो गए। यह गैजेट बिल्कुल एक सीजर की तरह है, जो कि किसी भी फल को छोटे छोटे पार्ट्स में आसानी से काट सकता है, जिसमें ऊपर की तरफ तो एक बहुत ही शार्प ब्लेड लगा हुआ होता है और नीचे की तरफ सपोर्ट के लिए छोटा सा बोर्ड लगा हुआ होता है। इस क्लावर कटर की मदद से किसी भी सब्जी या फल को बहुत ही आसानी से काटा जा सकता है।
यह है फोल्डेबल ड्राई रैक, जो कि kitchen में बहुत ही काम आता है। इसको यूज करना बहुत ही आसान है। बस इसको आधे सिंक के ऊपर रख दिया जाता है और फिर हम जो भी बर्तन वगैरह धोते हैं इसके ऊपर गीले ही रख दिए जाते हैं, जिससे कि उनका सारा पानी नीचे गिर जाता है और वे सूख जाते हैं। और हाँ, इस रैक पर हम किसी भी कपड़े वगैरह या सब्जी वगैरह को भी सुखा सकते हैं। खाना तो भाई साहब सभी लोग बहुत ही मज़े से खाते हैं, लेकिन जब आती है बर्तन धोने की बारी तो सभी को बहुत ही कठिनाई महसूस होती है। लेकिन ये स्क्रब वाले ग्लव्स पहनकर बर्तन धोना बहुत ही आसान हो गया है। बस इन पर थोड़ा जेल लगाओ और सारे बर्तन को धो डालो। है ना बर्तन धोने के लिए बहुत ही ईजी व शानदार गैजेट। अब यह टूल स्पेशली बना गया है चाकू की धार को वापस लाने के लिए। बस किसी भी चाकू को इसके अंदर डालो और उसको आगे पीछे मूव कर दो, उसकी धार अपने आप ही तेज हो जाएगी। इस छोटे से टूल में टंगस्टन कार्बाइड्स की रोड्स को क्रॉस पोजीशन में लगाया गया है, जिससे कि वे चाकू की धार को बहुत ही तेज कर देती हैं और वह चाकू फिर से नया जैसा तेज व धारदार हो जाता है, जिससे हम किसी भी चीज़ को आसानी से काट सकते हैं। यह एक बहुत ही स्मार्ट गैजेट है, जिससे कि बर्तन धोने में बहुत ही आसानी रहती है। इसके पीछे वाली बोतल में लिक्विड गम को भर दिया जाता है, जो कि बर्तनों को साफ करने के लिए काम आती है। और जैसे ही यह टूल बर्तनों को साफ करने के लिए आगे लाया जाता है, वह लिक्विड सोप ब्रश के आगे की तरफ आ जाती है और बर्तनों को बार बार साबुन लगाने की झंझट मिट जाती है। इस टूल के अंदर आगे की तरफ बहुत ही शार्प ब्लेड्स लगे हुए होते हैं और इस टूल को यूज करना बहुत ही आसान होता है। बस इसको किसी भी हरी पत्तीदार सब्जियों पर आगे पीछे करना होता है और यह अपना काम बखूबी कर देता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए एंड भाई को भी सपोर्ट करो यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ना प्लीज़। यह एक बहुत ही शानदार ग्राइंडिंग मशीन है, जिससे कि किसी भी फल या सब्जी को आसानी से छोटे छोटे पीसेस में काटा जा सकता है। इसके अंदर सब्जी डालो और फिर इसके अंदर लगे हुए ब्लेड को रबड़ बैंड के द्वारा घुमाओ, जिससे कि इसके अंदर वाला कटर बहुत ही तेज गति से घूमने लगता है और सारी सब्जी को छोटे छोटे पीसेस में काट देता है। इस टूल की मदद से बहुत सारे टाइम व एनर्जी की बचत हो सकती है। मटर से दाने निकालने में बहुत सारा टाइम कंज्यूम होता है, तो उसके लिए भी यह एक स्पेशल मशीन बना दी गई है। बस मटरों को एक एक करके इन दो रोलिंग डेक के अंदर डालते जाओ और उनके दाने इकट्ठे होते जाएंगे। इस मशीन की मदद से आप किसी भी फल या सब्जी को स्क्वायर्स की शेप में काट सकते हो। जिस फल को काटना होता है उस मशीन को इसके अंदर फिट कर दो और इस हैंडल को घुमाते जाओ और यह मशीन उसको स्क्वायर्स के पार्ट में डिवाइड कर देगी। और इस मशीन में अलग अलग तरह के ब्लेड्स लगे हुए होते हैं, जिनको हम इसमें डालकर अलग अलग तरह के स्क्वायर्स बना सकते हैं। किसी भी चीज़ को इस मशीन के अंदर लगाकर उसके स्पाइरल्स बहुत ही आसानी से बनाए जा सकते हैं।
इस टूल का इस्तेमाल किसी भी लिक्विड को मिक्स करने के लिए किया जाता है और इसकी खासियत यह होती है कि इसके पीछे एक रबड़ का बैंड लगा हुआ होता है जो कि इस पर लगे हुए सारे लिक्विड को एक जगह पर इकट्ठा कर देता है। ये रबड़ का वाइपर इस्तेमाल किए हुए बर्तन को भी बहुत ही अच्छी तरीके से साफ कर सकता है। इस टूल में हम किसी भी चीज़ को डालकर जब चाहे उसको कितनी भी मात्रा में निकाल सकते हैं। इस टूल को हम किसी भी डोर के नीचे लगा सकते हैं जिससे कि उसके नीचे पड़ा हुआ कचरा एक जगह पर इकट्ठा हो जाएगा। यह गैजेट भी फीट वॉश के लिए बहुत ही उपयोगी है। यह है ब्लेंडिंग मग, जिसके नीचे की तरफ ही घूमता हुआ चक्कर लगा हुआ होता है जो कि किसी भी स्मूदीज को बना सकता है। यह मग रिचार्जेबल होता है जो कि चार्ज करने के बाद इसके नीचे वाला चक्कर घूमता है और यह किसी भी चीज़ को आसानी से घोल सकता है। है ना बहुत ही कमाल का ब्लेंडिंग मग। अब एक बार आप इस अमेजिंग व शानदार सिंक को देखिए, यह कितनी कूल व अमेजिंग है, जिसमें हम सब्जियां व फल बहुत ही आसानी से धो सकते हैं और इसकी ऊपर वाली टैप को जहां चाहे वहां पर ही मूव कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लो एंड भाई को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखना।